नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, जैसे कि मैंने आप लोगों को सुबह बताया था कि UPPSC यानी कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के अंदर वैकेंसी निकली है कंप्यूटर असिस्टेंट की, तो इसके फॉर्म पड़ना स्टार्ट हो गए हैं दोस्तों। इसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में देखने वाला हूं। तो जो भी लोग इस भर्ती से इंटरेस्टेड हैं या इस फॉर्म को डालना चाहते हैं, इसकी क्या योग्यता है और क्या समकक्ष योग्यता हो सकती है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। मगर उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सकते हैं, पसंद ना आए तो डिसलाइक कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये वैकेंसी किसकी है? कंप्यूटर असिस्टेंट। भर्ती प्रक्रिया कौन करा रहा है? UPPSC, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग। किस विभाग के लिए करा रहा है? वो भी है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, यानी कि जो विभाग रिक्रूट करा रहा है अपने ही विभाग के लिए करा रहा है। सबसे पहली चीज़ तो ये है। फॉर्म कब से पढ़ना स्टार्ट हो रहा है? पंद्रह तारीख, यानी कि आज से ये फॉर्म पढ़ना स्टार्ट हो गया है। लास्ट डेट है दोस्तों इसकी सोलह बारह दो हज़ार उन्नीस। मगर जो लोग इंटरेस्टेड हों जल्दी से जल्दी भर देना, क्योंकि बाद में सर्वर की प्रॉब्लम आने लगती है। फिर हम बात करते हैं इसमें वैकेंसी कितनी है। वैकेंसी भी इसके अंदर बताई गई है दोस्तों। वैकेंसी पे हम बात करते हैं, वैकेंसी कम है, अभी यहाँ पर दे रखा था इसमें फोर्टीन वैकेंसी है मात्र, यानी कि चौदह वैकेंसी है दोस्तों। अब बात ये कहेंगे कि चौदह वैकेंसी है, इतनी कम है, इसे डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए, वो बात बाद में करेंगे। मगर पहले देखते हैं इसकी शैक्षिक योग्यता क्या है, उसके बाद ही ये डिसाइड करना है कि फॉर्म को डालना है या नहीं डालना है। फीस वगैरह आप यहाँ से देख सकते हैं, एक सौ पच्चीस रुपये, पैंसठ रुपये और पच्चीस रुपये, ये आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से देख लीजिएगा। फिर हम बात करते हैं नंबर ऑफ वैकेंसी, ये आ गई आपकी चौदह वैकेंसी। ग्रेड पे क्या है इसका दोस्तों? ग्रेड पे सिस्टम चलता था आपका सिक्स पे कमीशन में, तो अभी वही वाला ढर्रा चल रहा है। मगर बात कही जाए सेवन पे कमीशन में तो ये लेवल फोर की नौकरी है, ठीक है, चौबीस सौ ग्रेड पे है। वैसे तो ये वैकेंसी यूपी ट्रिपल एस सी को निकालनी चाहिए थी, क्योंकि UPPSC ज़्यादातर गजेटेड पोस्टों के लिए recruitment कराता है, मगर कोई बात नहीं। अब हम बात करते हैं यहाँ पर मेन चीज़ जो है वो है इसकी क्वालिफिकेशन। सबसे पहली चीज़ तो कहा है इन्होंने इंटर होना चाहिए, तो इंटर में कोई स्पेशलाइजेशन नहीं है कि मैथ से होना चाहिए या कॉमर्स से होना चाहिए, नॉर्मल इंटर भी आपने किया है काम चलेगा। With diploma in computer science from a recognised institute. अब यहीं पर पेज फंस गया। क्या पेज फंस गया? अब हम यूट्यूबरों को मौका दे दिया गया कि हम इसे इंटरप्रिटेट करें, तो कर देते हैं। डिप्लोमा इन कंप्यूटर साइंस का क्या मतलब है दोस्तों? एक होता है डीसीए कंप्यूटर एप्लीकेशन, मगर यहाँ पर है कंप्यूटर साइंस का। कंप्यूटर साइंस से मतलब है लगभग आपके पास एक साल का तो होना ही चाहिए कि जो ओ लेवल भी है दोस्तों, जो इसके समकक्ष आप कहेंगे, क्योंकि ओ लेवल तो सीधा सीधा लिखा हुआ है university intermediate with O level, तो ओ लेवल जिनके पास है उन्हें तो कुछ सोचना ही नहीं है, आप इस फॉर्म को जरूर डालिए। मगर अब बात करते हैं कि जिनके पास ओ लेवल नहीं है, आपने कर रखा है मान लीजिए बीसीए, या फिर आपने कर रखा है बीएससी कंप्यूटर साइंस, या फिर बीटेक आईटी, या फिर आपका बीटेक कंप्यूटर साइंस, या फिर एमसीए भी। ऐसे केस में क्या होता है दोस्तों, अक्सर आपने देखा होगा, ये मैं बिल्कुल आपको एग्जाम्पल देके बता रहा हूँ, जब भी आयोग रिव्यू ऑफिसर या फिर एआरओ की वैकेंसी निकालता है तो इसमें एक बार सर्कुलर आ भी चुका है, अगर मुझे मिलेगा मैं आपको टेलीग्राम पर अपलोड कर दूंगा, टेलीग्राम का चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। उसमें यह बताया गया था कि जो कंप्यूटर की डिग्रियां हैं वो ओ लेवल के मान्य होंगी, जैसे कि एमसीए, बीसीए, और यहाँ तक कि उसमें यह तक लिखा था अगर आपने बीटेक के किसी भी सेमेस्टर में अगर कंप्यूटर पढ़ा है तब भी जो है वो मान्य होगा। तो जो भी, अच्छा फिर भी हो सकता है आपको कन्फ्यूज़न हो और होना भी चाहिए, क्योंकि जब तक आयोग अपनी तरफ से ना बताए तब तक विश्वास नहीं होता है। ऐसे केस में क्या कर सकते हैं आप, जो है मेल कर सकते हैं। UPPSC इस समय जो है अभ्यर्थियों के ग्रीवेंसेस से रिलेटेड काफ़ी सतर्क हो गया है और रिप्लाई करता है। तो ऐसे में जिसे भी अपनी क्वालिफिकेशन पर डाउट हो रहा है तो आप एक बार मेल कर दीजिए। मगर हाँ, ये बात तो तय है कि ट्रिपल सी मान्य नहीं होगा, क्योंकि कई लोगों का कमेंट आएगा कि हमने ट्रिपल सी कर रखा है। ट्रिपल सी दोस्तों मान्य है ही नहीं। ट्रिपल सी ऐसी जगह मान्य होगा जहां पर तीन महीने का डिप्लोमा हो, मगर यहाँ पर ओ लेवल और ट्रिपल सी में ज़मीन आसमान का अंतर है। आपने देखा होगा इसका लेवल भी, ठीक है। तो ट्रिपल सी मान्य नहीं होगा, मगर जिन लोगों ने बीटेक कर रखा है, एमसीए कर रखा है, बीएससी कर रखा है, या फिर बीएससी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ये सारे डिप्लोमे, अच्छा मान लो ये कुछ भी नहीं कर रखा, मगर आप कहेंगे कि मैंने एक साल का डिप्लोमा कर रखा है जिसे उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त है, अच्छी बात है। दोस्तों कुछ इंस्टीट्यूट ऐसे होते हैं गली मोहल्ले में खुल जाते हैं और वहाँ से डिप्लोमा ऐसे ही प्रिंट करके दे दिया जाता है एक साल का। आप उस पर देखिए कि क्या-क्या लिखा हुआ है, उस पर रजिस्ट्रेशन नंबर है या नहीं है, और उसका वेरिफिकेशन हो सकता है नहीं हो सकता है। वेरिफिकेशन कैसे होता है कि उसकी कोई वेबसाइट है जहाँ पर आपका रोल नंबर डाल के चेक किया जा सके या रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के चेक किया जा सके, या फिर उस इंस्टीट्यूट की ही वैलिडिटी चेक करके देखो कि क्या वो कहीं पर ऑनलाइन पोर्टल पे शो कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर रिकॉग्नाइज्ड है तो आप इस फॉर्म को डाल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो ऑब्लिक दे रखा है दोस्तों, इस ऑब्लिक का मतलब यही है कि ओ लेवल या फिर इसके कोई समकक्ष आपके पास है तो चलेगा, ठीक है। तो क्वालिफिकेशन पे मुझे लगता है कि आप लोगों के सारे डाउट कंप्लीट हो गए होंगे। अगर ये क्वालिफिकेशन आपके पास है तो इस वीडियो को आगे देखना, अगर नहीं है तो वीडियो देखने का क्या मतलब है, ठीक है। अब मैं आ जाता हूँ डायरेक्ट वैकेंसी के ऊपर, क्योंकि जब भी वैकेंसी कम आती है लोग हमेशा यही सोचते हैं यार इतना टफ कंपटीशन होने वाला है और एक या दो या फिर मतलब जहाँ पर दो अंकों में वैकेंसी होती है खासकर निन्यानवे तक, तो ऐसे में, और यहाँ पर तो फोर्टीन है बस, फॉर्म डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए? दोस्तों इस फॉर्म को ज़रूर डालना चाहिए। अब मैं आपको बताता हूँ, कहीं पर मान लीजिए दो सौ वैकेंसी निकली तो फॉर्म पड़ जाता है दोस्तों कई बार पाँच लाख तक।
या फिर दो लाख तो मान ही लो। मगर जब वैकेंसी कम होती है ना तो बहुत कम लोग होते हैं जो हिम्मत कर पाते हैं फॉर्म डालने की। इसके लिए भी एक जिगर चाहिए कि फॉर्म आप डाल पाएँ, और वो तभी आएगा जब आपको अपनी तैयारी पे कॉन्फिडेंस होगा। और मैं बताऊंगा जो इसका सिलेबस है ना, एग्ज़ाम पैटर्न है, जो इसकी एग्ज़ाम की स्कीम है, आप देखिएगा कि जिन लोगों के पास कंप्यूटर की अच्छी नॉलेज है, M S Word, Excel, PowerPoint की बात नहीं कर रहा हूँ, इसके अलावा प्रोग्रामिंग की भी, तब आप देखेंगे कि आपके इसमें सिलेक्शन होने के चांसेस कितने ज़्यादा बढ़ जाएंगे। जहाँ पर भी स्पेशल क्वालिफिकेशन लगी होती है दोस्तों, तो वहाँ पर एक नॉर्मल कट ऑफ से कम जाने के चांसेस रहते हैं। अब हम बात करते हैं एज क्या है इसके अंदर। एज आप देखते हैं यूपी की जो वैकेंसी होती है दोस्तों 18 से 40 वही है इसके अंदर, मतलब आप जनरल कैटेगरी के हैं, 18 से 40 के बीच में हैं तो आप इस फॉर्म को डाल सकते हैं। और बाकी जो कैटेगरी वाइज आपको एज रिलैक्सेशन मिलता है वो मिलेगा। और साथ में जो भी एक्स सर्विसमैन भाई हैं, चाहे वो एयरफोर्स से हों, नेवी से हों या फिर आर्मी से हों, तो उनके लिए भी इसके अंदर सीटों का रिजर्वेशन है। अब हम बात करते हैं आगे, इसका जो एग्ज़ाम पैटर्न है दोस्तों, ठीक है, कि क्या-क्या इसके अंदर आने वाला है, कौन-कौन सा सब्जेक्ट आएगा और आप कहाँ से पढ़ाई करेंगे, ये सारी चीज़ें आपको इसमें पता चलेंगी। ये इस समय बिल्कुल लाइव है और आप इसे देख सकते हैं, मतलब वेबसाइट पर जाकर, और फॉर्म का रजिस्ट्रेशन अभी कर सकते हैं अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है तो। ये सारे दोस्तों सर्टिफिकेट का प्रारूप है। जैसे कि मान लीजिए आपने तहसील से कोई सर्टिफिकेट बनवाया, मगर जब फाइनल सिलेक्शन होता है ना, तो उसी सर्टिफिकेट को देखकर इसमें तहसीलदार साहब जो हैं वो साइन करके आपको प्रमाण पत्र बना के दे देते हैं, तो उससे काम हो जाता है। ये आ गया plan of examination and syllabus of the selection of the post computer assistant. देखिए दोस्तों, जो पूरा एग्जाम है ये होने वाला है डेढ़ घंटे का। जनरल हिंदी कोई दिक्कत नहीं है, हो जाएगी, और उसका सिलेबस भी अलग से लिखा हुआ है। और general mental ability, general knowledge और कंप्यूटर नॉलेज। दोस्तों अगर आप देखेंगे तो स्पष्ट रूप से कहीं पर भी मैथमेटिक्स की बात नहीं की गई है, मगर मैथमेटिक्स आएगी, वो आएगी जनरल रीजनिंग के अंदर, मगर इतनी ज़्यादा हैवी इसके अंदर मैथमेटिक्स नहीं आने वाली है। तो जिन लोगों की हिंदी और जीके, मगर दोस्तों ये जो 25 नंबर की बात है ना, ये आपको मेरिट में सिलेक्शन दिलाने वाले हैं। अब देखिए कंप्यूटर नॉलेज का मैं आपको सिलेबस दिखाता हूँ, क्या सिलेबस है। ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज़ के बारे में तो नॉर्मल पर्सन को नॉलेज होती है, मगर लिनक्स और यूनिक्स की बात आ जाए तो शायद तोते उड़ जाए। फिर बात करेंगे कंप्यूटर लैंग्वेज की, सी और सी प्लस प्लस। कई बार तो ऐसा होता है जो कंप्यूटर बैकग्राउंड के होते हैं वही आंसर नहीं बता पाते हैं। तो ये आप देखेंगे एम एस वर्ड एक्सेल ये तो हो सकता है, एक्सेस भी हो सकता है, मगर सी और प्रोग्रामिंग, लुनिक, लिनक्स और यूनिक्स ये ऐसी चीज़ें हैं। और डाटाबेस देखिए, डाटाबेस से रिलेटेड भी क्वेश्चन आएंगे, तो ऐसे लोगों के लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है। देखिए सिंगल डे का एग्जाम है, कोई मल्टीपल नहीं होने वाला है।
फिर आप देखेंगे इसके अंदर जो टाइपिंग मांग रखी है, the minimum essential required speed of typing is twenty पच्चीस वर्ड पर मिनट। मतलब कंप्यूटर की इतनी ज़्यादा नॉलेज भी होना चाहिए, इस एग्ज़ाम को आप क्वालिफाई भी करें और उसके बाद आपको ये टाइपिंग भी करने हैं। और टाइपिंग का जो टेस्ट होगा वो पाँच मिनट का होने वाला है। हिंदी टाइपिंग है दोस्तों, आपको भी पता है कि हिंदी टाइपिंग एकदम से नहीं हो जाती है, प्रैक्टिस चाहिए होती है। तो ये पूरा सिलेबस है और आपके सामने ये भर्ती है। अब आपको डिसाइड करना है इस फॉर्म को डालना है या नहीं डालना है। मेरी तरफ से आप लोगों के लिए ये अच्छा मौका है आयोग में जाकर नौकरी करने का। इसका प्रमोशन भी दोस्तों मुझे लगता है कि टेक्निकल फील्ड की नौकरी है ये, टेक्निकल का मतलब जहाँ पर कंप्यूटर बैकग्राउंड है, तो इसका प्रमोशन भी अच्छा होगा। जैसे कि आप इलाहाबाद हाई कोर्ट की अगर बात करें, वहाँ पर भी इस बार कंप्यूटर असिस्टेंट की एक वैकेंसी आई थी, उसका प्रमोशन तो डायरेक्ट ए आर ओ होता है, यानी कि चौबीस सौ से डायरेक्ट छियालीस सौ। अभी इसके बारे में मैं कंफर्म नहीं हूँ कि इसका चौबीस सौ के बाद कितने का होगा, मगर जैसी जानकारी मिलेगी मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो के प्रति आप अपनी प्रतिक्रियाएं कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। आप लोगों का स्वागत है और हमसे जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जल्दी ही मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।